राजनीती में राहूल गांदी का अनुभव लगातार बढ़ता जा रहा है भाजपा केवल मुद्दों से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए अनर्गल बातें करती है यह कहना है चिनवारा संसदिक शेत्रे से कॉंग्रेस के प्रत्याशियों और मुख्यमंत्री कमलनाथ के पेटे नकुलनाथ का विजियाना न्यूस के एडिटर इंचीफ डॉक्टर प्रतिक श्रिवास्तों से उन्होंने खास चर्चा की वादा में जिससे हमारे बेरोज़गार नौ जुवानों को रोज़गार में भाजपा के निता चा शिवरा सिंग चोवारों चा केलाश भुजवर्दी ये कहते हैं कि चुना हो जान दीजी लोगसा के बास उसके बाद यह सरकार गिर जाए हमारे बास एक सोचादा है हमारे नमस्कार इस समय हमें साथ छिंदवाडा संसाधी छेतर के युवा प्रत्याशी मदप्रदेश के मुख्य मंत्री कमलना जी के सुपुत्र नकुलना जी मौजूद है यह हम से बात करते हैं नकुलना जी पिता जी की राजनिति विराशत कित्व चैलेंंजिक लग रही है आपको समानना काफी बड़ी चुनोती है क्योंकि जब मेरी बात की जाती है मैरी तुलना तुरंत कंलना जी से की जाती है और आप लोगों को यह बात समझना है कि उनका 40 साल पुराना अनुभव है मुझे तो केवल 40 दिन ही हुई है राजनीती में किस तरह से आप अपने पितारी से इंस्पायर होते हैं किस तरह से आपको लगता है कि वो इतनी सारी चुनोती है अतने सारे टास्क एक साथ समाल लेते हैं मल्टी टास्किंग है किस तरह से आप उसको उनको लेते पूरे भारत के नक्षे पर पहँचा है इसमें कोई शक्रिया जो कोछ है वो कमलनाद जी की वज़े से चिनवाडा और कमलना जी यह की है अब जो नया विजन है जो यूद का विजन है उसको लेकर आप क्या सोच रहें चिनवाडा को लेकर देखिए सबसे बड़ी चुनोती हमारे चिनवाडा जिले में बेरोजगारी की है और अगर मैं यहां से सांसर चुना जाओं मैं हर के नया नवेश नया उद्योग लाओंगा चिनवाडा में जिससे हमारे बेरोजगार नौजवानों को रोजगार मिले आपने कमलना जी को देखा है कमलना जी बहुत ही मैश्वर हैं बहुत कम बोलते हैं और काम करने में ज्यादा उनका विश्वाद रिजल्ट औरिंटेट पर भी बात करते हैं और दूसरी तरफ सामने कैसा नेता है जो बहुत बड़ी-बड़ी बाते करता है जो जिसका कहना चाहिए इसके बोल वचनीशी शक्ति है कैसे कंपेर करते हैं कमलना जी को रुस पढ़ने ताको देखिए कमलना जी विकास पुरुष के नाम से जाने जाते हैं मोदी जी तो बिना सोचे बिना समझे कुछ भी बोल देते हैं उन्होंने जूटे वाइदे किये अब जनता उनसे हिसाब मांग है उनसे जवाब मांग रही है वो कोई हिसाब नहीं दे पारे कोई जवाब नहीं दे पारे और जनता को फिर से गुम्रा करने की कोशिश की जा रही है राष्ट्रवाट की बात करते हैं वो वो पहले बताए 15 लाग रुपे कहा गए वो बताए रोजगार को क्या हुआ वो अच्छे दिन को क्या हुआ को अच्छे दिन तो आहीं नहीं जो करना जी को 3050 में अच्छे रूप में देखता हूं बहुत अच्छे रूप में देखता हूँ क्योंकि हमने अपने वचन पत्र में कई सारे वादे वचन दिये थे उन में से हमने 80 से भी 82 वचन निभाए हैं चाए वो किसानों का करदा माफ हो चाए पेंशन की राशी में बढ़ोती हो चाए कन्यादान की राशी हमने का था 51,000 क कर देंगे हमने वह भी कर दिया हमने का था 100 रुपे 100 यूनिट बिजली का बिलहाफ यह सब वचने हम वचन हमने निभाए हैं भाजपा के नेता चाए शिवरा सिंग चुवारों चाह के लाश भी यह कहते हैं कि चुना हो जान्दी जी लोग सा के बाद उसके बाद यह सरका बाद रहें तो उनके पास है नहीं अगर उनके पास हांकड़े होते तो चुनाब के बाद कॉंगरिशनी सरकार को क्यों बनने देते राउल गादी को आप बचपन से देख रहे हैं आप उनके साथ हीं दिन बर दिन बड़ रहा है और देखेंगे बारतिय जनता पार्टी के पास कोई मुद्दा नहीं है वो सिर्फ ध्यान मोड़ने की राजनीती कर रहे है यह वो है यह फलाना भूना बात से कोई फरक तो पढ़ने वाला नहीं है क्योंकि आप जनता भारतिया जनता पार्टी को समझ गई है पहचान गई है और जनता हिसाब और जबाब मांग रही है चिंदव चिंदवाडा में नया निवेश लाओंगा नए उद्योग लाओंगा जिससे हमारे नौजवानों को रोजगार मिले फिर मैं शिक्षा की ओर ध्यान दूंगा चिंदवाडा जिले में मांग बड़ी देर से है कि यहां एक युनिवरसिटी आए मैं सर्वे करा रहा हूं और जब सर्वे के रिजल्ट आएंगे तब हम डिसिशन लेंगे कि यहां युनिवरसिटी आए और फिर आप जानते हैं चिंदवाडा का मेडिकल कॉलिज खुला है और मैं कमलना जी और मेरी भी सोच यह है कि हमारे जिले से कोई बार इलाज कराने ना जाए बलके नाकपुर से लोग चिंदवाडा है इलाज कराने को बहुत धन्यवाद आप देख रहेते नकुला जी को बता रहें कि चंदवाडा को लेकर उनका विजन क्या है और इस प्रामिसिंग यूवा लीडर को देखकर लगता है कि चिंदवाडा अब बहुत आगे जाने वाला है बहुत उचा